Hello friends, welcome to Adwika's mom kitchen. Friends, आज मैं फिर एक नई और बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेके आई हूँ। फ्रेंड्स, इस समय मार्केट में ये ना बहुत ही अच्छा सा ये चिचिंडा मिल रहा है। बहुत जगह इसको चिचिन्हा बोलते हैं, बहुत जगह इसको चिचिड़ा बोलते हैं, ठीक है। तो आज इसकी मैं बहुत ही टेस्टी सब्जी बनाने वाली हूँ। फ्रेंड्स, ये आप ना सुबह के नाश्ते में, दोपहर या फिर आप इसको रात में बना के खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं और बिल्कुल आसान तरीका से, जैसे ना चुटकियों में आप ये सब्जी तुरंत बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जो बगल में बेल आइकन है ना उसको भी प्रेस कर ले ताकि मेरी आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। और वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो वीडियो को अभी लाइक कर ले। तो चलिए हम ये टेस्टी सा chichinda ki sbji जो है ना इसको बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इसको बनाने के लिए यहाँ पे मैंने हाफ के जी, आधा किलो मैंने यहाँ पे चिचिंडा लिया है। तो इसको ना कभी-कभी ये जो इसकी स्किन होती है ना बहुत मोटी होती है, तो इसको हमको छीलना होता है। अगर आप नॉर्मल है या फिर एकदम जैसे नरम है ना बिल्कुल, अगर अच्छा है तो उसको छीलने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जब ये ना स्किन जो थोड़ी कड़ी होती है ना तो उसको छील लेना चाहिए। तो ये थोड़ी सी स्किन जो है वो मेरी कड़ी है क्योंकि इसकी शॉपिंग मैंने नहीं की है, इसको मैंने किसी से मंगवाया था इसलिए जो है वो ऐसा ला दिया, ठीक है। तो इसकी जो हल्के से छिलके जो है वो मैंने इसकी नसें जो है ना उसको मैंने निकाल दी, हल्के से जो छिलके है इसको हमने छील लिया। और फ्रेंड्स, छीलने के बाद इसको अच्छे से धो के हम साफ़ कर लेंगे। और इसको ना मन चाहे शेप में काटना है तो आप चाहे तो इसको लंबा लंबा काटें या फिर आप इसको ऐसे गोल में भी काट सकते हैं, जैसे ऐसा ना बीच से ऐसे काटें और फिर इसको गोल गोल जो है वो आप इसको शेप दे सकते हैं। और जानते हैं फ्रेंड्स, कभी-कभी आप ऐसे इसको काटोगे ना तो बीच में मैं आपको दिखाऊंगी जो नरम होता है ना उसके बीच में बीज नहीं होता है, बीज होता भी है तो बिल्कुल नरम बीज होता है, लेकिन ना बहुत सारे के अंदर कड़क बीज होते हैं। जैसे ये देखिए, मैंने जिसके अंदर कड़क बीज थे ना उसको मैंने निकाल के ऐसे बाहर कर दिया, इसका साइड कर दिया, ठीक है। ऐसे बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है सब्जी। तो ये हमने सब्जी काट के गोल गोल मैंने रेडी कर लिया है, तो आप अपने मन चाहे शेप में काट लें, ठीक है। तो चलिए हम गैस के तरफ चलते हैं। तो फ्रेंड्स, गैस पे, गैस पे मैंने एक कढ़ाई रख दिया है, ठीक है। अब इसमें डालेंगे तेल। बहुत ज़्यादा तेल यूज़ नहीं करना है क्योंकि मैं हमेशा हेल्दी रेसिपी बनाती हूँ, ठीक है। तो अब इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच सरसों के दाने, आधा चम्मच इसमें हम जीरा डालेंगे, ठीक है। आधा चम्मच सरसों के दाने और आधा चम्मच जो है वो जीरा। ये अच्छे से चटक जाए तो इसमें एक चम्मच लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट डालेंगे। लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट या उसको दरदरा ऐसे कूट के ना उसको डालना है, ठीक है। तो आपके पास जो भी अगर नहीं है तो आप उसको काट के भी डाल सकते हैं, लेकिन ऐसे अगर आपने बनाया ना तो इस सब्जी का जो है ना टेस्ट एकदम बदलने वाला है, ठीक है। तो आप जब भी बनाए तो ऐसे इसको दरदरा पीस लें, ठीक है।
हल्का सा जब ये इसका कलर चेंज हो, एक अच्छी सी खुशबू आने लगे, तब इसमें हम डाल देंगे ये चिचिंडा जो हमने गोल गोल काट के रखा था, ठीक है ना। ये देखिए बिल्कुल, और कितना कम तेल का यूज़ किया है हमने, बहुत ही ज़्यादा कम तेल का। तो आप इतने तेल में ना ये टेस्टी सब्जी बना कर देखिए, बहुत ज़्यादा टेस्टी और बहुत ज़्यादा हेल्दी बनने वाला है। मैं आपको दिखाऊंगी, देखने में बिल्कुल ये ख़राब नहीं लगता, ऐसा नहीं है कि तेल डाल के ही सब्जी को आप टेस्टी बना सकते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल ऐसे आपको बनाना है। तो फ्रेंड इसको हम ना दो से तीन मिनट पे इसको हम हाई फ्लेम पे थोड़ा सा इसको हम भून लेंगे, ठीक है। जब इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाए तो इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, ठीक है। स्वादानुसार इसमें हम नमक डालेंगे, स्वादानुसार नमक हम अब इसमें अभी डालेंगे, ठीक है। और नमक कम डालना है क्योंकि जो है ना ये सब्जी गलने के बाद थोड़ी कम हो जाती है, ठीक है। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अभी इसमें हम और कुछ नहीं डालेंगे, ठीक है। अभी बस केवल इसको अभी हमको मिक्स करना है और मिक्स करते हुए इसको हमको भूनना है, ठीक है। और ये देखिए इसका कलर जो है अब धीरे धीरे चेंज होने लगा है, ठीक है। तो अब इसको हम ढक लेंगे, ढक के और इसको हम चार से पाँच मिनट के लिए इसको कुक कर देंगे। गैस की फ्लेम को यहाँ पे हमको मीडियम रखना है, ठीक है। और ये देखिए हल्का सा सॉफ्ट दिख रहा है ना, इसका कलर जो है वो चेंज हो गया है। और ये देखिए हल्का सा सॉफ्ट दिख रहा है। तो जब ये से हल्का सा सॉफ्ट हो जाए तो अब इसमें हम डालेंगे इसको अच्छा फ्लेवर लाने के लिए, थोड़ा सा खट्टा बनाने के लिए यहाँ पे मैं टमाटर डाल रही हूँ। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। एक बार आप इसको ज़रूर जो है वो ट्राई करें। ऐसे मैंने इसको लंबे लंबे स्लाइस में कट कर लिए, देख रहे हैं ना, लंबा लंबा, बहुत ज़्यादा पतला बारीक नहीं किया, ठीक है। और ये देखिए इसको अच्छे से हमको मिक्स कर देना है। और जब टमाटर इसको हम डाल देंगे तो अब फिर इसको हमको ढक के यहाँ पे गैस की फ्लेम को हमको लो रखना है और फिर हम इसको पाँच मिनट के लिए पकाएंगे और पाँच मिनट में हमारी ना ये सब्जी बन के बिल्कुल रेडी हो जाएगी। तो ये देखिए, तो फ्रेंड्स वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर ले, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इस टेस्टी सी रेसिपी को अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। देखिए केवल हल्दी डाल के हमने ये सब्जी बनाई, कोई भी मसाले का हमने यूज़ नहीं किया है और ये सब्जी बहुत ही चटाकेदार और टेस्टी बनता है, ठीक है। तो ये जो देखिए हमारी सब्जी है ये बन के बिल्कुल रेडी है, ये देख रहे हैं ना, बिल्कुल एकदम। तो हम देखिए एक चम्मच तेल में हमने कितनी टेस्टी और ये देखिए दिखने में इतनी टेम्पटिंग लग रही है। तो थोड़ा सा हम इसको खोल के पका लेंगे, जिसका अगर पानी है थोड़ा बहुत तो उसको हम ड्राई कर लेंगे, सुखा लेंगे, ठीक है। क्योंकि हम ये भुजिया बना रहे हैं तो इसमें पानी रहने की बिल्कुल कोई ज़रूरत नहीं है। और देखिए इसमें बिल्कुल ऐसे ही ये टेस्टी सी परफेक्ट सब्जी बन के रेडी है। अब इसमें हम डालेंगे हरी धनिए की पत्ती जो स्वाद को बढ़ा देती है, ठीक है। तो हमने पत्ती डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर दिया।
तो हमारी सब्जी जो है वो बन के बिल्कुल हंड्रेड परसेंट जो है वो रेडी है। देख रहे हैं ना, तो है ना बहुत ही ज़्यादा आसान, कितना जल्दी है ये सब्जी हमने बना के रेडी कर लिया। तो आप इसको पूरी पराठे, रोटी, सब्जी जिसके साथ खाना चाहते हो आप खा सकते हो। तो चलिए हम इसको लेके चलते हैं सर्विंग के प्रोसेस में। ये देखिए कितनी टेम्पटिंग लग रही है हमारी ये टेस्टी सी सब्जी। तो यहाँ पे मेरा सर्विंग बाउल जो है वो बिल्कुल रेडी है। तो ये देखिए इसमें हम सर्व करेंगे ये टेस्टी से चिचिंडे की सब्जी। तो फ्रेंड्स, आपको ये बिल्कुल आसान सी चिचिंडे की ये भुजिया वाली रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे आज पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर करें कि ये आपको अच्छी सी रेसिपी मेरी कैसी लगी, ठीक है। और आपने इस रेसिपी को ऐसे कभी आपने सब्जी बनाया है कि नहीं, ऐसे कभी आपने ट्राई किया है कि नहीं, तो आप कमेंट करना बिल्कुल ना भूलेंगे। और अगर चैनल पे पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें। Okay, thank you, thanks for watching.